Welcome to our channel Master Mind English. आज का ये वीडियो है our body parts name in English with Hindi meaning. इसका फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोड हो चुका है और ये हमारा है सेकेंड पार्ट। तो चलिए हमारे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट बॉडी पार्ट है पैर या फिर टांग, इसको English में लेग कहते हैं, L E G leg. Next है हाथों की उंगली, इसको English में फिंगर कहते हैं, F I N G E R finger. Next है शोल्डर के नीचे का भाग जहाँ से हाथ शुरू होता है, मतलब बाहाँ या फिर भुजा, और इसको English में आर्म कहते हैं, A R M arm. Next है गाल, इसको English में चिक कहते हैं, C H double E K cheek. Next है माथा, इसको English में फॉरहेड कहते हैं, F O R E H E A T forehead. Next है हमारे पैर की उंगलियां, इसको English में टोज़ कहते हैं, T O E S toes. Next है हमारी हथेली, इसको English में पाम कहते हैं, एल साइलेंट लेटर है इसलिए पाम कहते हैं, P A L M palm. Next है अंगूठा, इसको English में थंब कहते हैं और इसमें भी बी साइलेंट है इसलिए हम थंब कहते हैं, T H U M B thumb. Next है हाथों की कलाई, जो कि हाथों के नीचे होती है और उसको English में रिस्ट कहते हैं, डब्ल्यू साइलेंट लेटर है इसलिए रिस्ट पढ़ा जाता है, W R I S T wrist. Next है पैरों की एड़ी, इसको English में हील कहते हैं, H double E L heel. Next है जांघ, इसको English में थाई कहते हैं, T H I G H thigh. Next है पैर, इसको English में फुट कहते हैं, F double O T foot. Next and last है घुटना, इसको English में नी कहते हैं, के साइलेंट लेटर है इसलिए नी पढ़ा जाता है, K N double E knee. Thank you for watching this video guys. इस वीडियो में थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव नॉलेज मिली है आपको तो हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।